हेलो पीपल वेलकम बाक तो चानल मेरा नाम है वैभाव एम दी फांडर आफ स्टोरी पिक्स इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि इंडिया में गेमिंग इंडस्ट्री को लेकर क्या ट्रेंड्स है जो चल रहे क्या कैटेगरी के गेम्स और गेमर्स किस त किये है तो सब्सक्राइब नमबर वान इस मोबाइल गेमिंग जितने डिवाइसे जितने लो इंड दिवाइसे स्मार्टफोन आ रहे है वर टियू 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 में पहुंच रहे है और इंटरने राक्सिविसिश्बिलिटी इन इंडिया विकास अफ जियो और नेट्वर अलसो मोबाइल गेमिंग डॉमिनिट किये जा रहा है और अगले कुछ साल तक आप को दिखेगा इंडिया कोड भी वाइड नेट टॉप वाइड नेट प्रियू आप गेमिंग स्पेस में जो बूम कर रही है तो मोबाइल गेमिंग सब से बसे नंबर वान पे है जो यो आ लॉव जो पेचले ताप पर आज भी तो पर है नमबर टॉप्स एंड एंडिया में वाइड बढ़ एंड टॉप तोनमेंंस बढ़ रही है और उसी के चलते ूज़ जो यह सब चीज़े और बढ़ते जा रहे है और इंड्या में e-sports का trend काफी Europe peak ले चुका है पिछले दो-चार सालों में और यह आगे और बढ़ते जाने वाला है No.3 is localization and regional content Game developers या companies अभी अगर आप इंडिया में देखो तो ऐसे games बना रहे है जो काफी localized है काफी regional content है उसमें storytelling के aspect से you know Indian ethos के aspect से cultural aspects के जितने भी games अब देख रहे हो काफी games ऐसे है जो localize होते जा रहे है Vernacular में tier 2, tier 3, tier 4 इंडिया का जो market हो काफी बढ़ा है and to reach that market मुझा लगता है कि यह करना बहुत ज़रूरी है और वो फिलाल बहुत जादा scale पे हो रहा है इंडिया में just to give you one plugin हम लोग भी storypix जो बना रहे है it's a it's a game which is in Hindi right now अलग languages में convert होने वाला है पर अगर आपने अभी तक storypix चेक नहीं किया है जो एक interactive storytelling platform है Hindi में available है Google Play पे available है अगर आपने देखा नहीं है तो प्लीज चेक आउट करना यहां पे में एक link डाल रहा हूं उसे जरूर जाके देखना number four is hyper casual games पिछले दो-तीन सालों से hyper casual बहुत boom कर रहा था अभी फिलाल hyper casual से hybrid casual में turn हो रहा है लेकिन hyper casual एक बहुत quick entertainment का factor है और बहुत सारे चूटे developers है जिनको games बनाने है और आपने recent news पढ़ी है तो apple launch कर रहा है अपना vision pro अगले साल 2024 में और इंडिया में भी AR और VR का जो scope बढ़ते जा रहा है जो you know a lot of companies are you know getting into it probably in the B2B side right now लेकिन वहां पे पी ज्यादा काम हो रहा है industries में अलग अलग industries को लेके and people are you know using these technologies using new gadgets new tools to experiment a lot with these you know aspects so number five मेरे लिए है AR and VR number six is indie games इंडिया में मैंने अभी recent years में इतने सारे developers देखे है जो बहुती यूनीक game बनाना चाहते है अब्यूसली एवरीबड़ी द्रीम्स तो मेक रिपल-A टाइटल वन दे पर यूनो इसकी young developers है जो नए-ने concepts के साथ यूनावता पर यूनोट सेथी यूट साथ दो बनाते जा रहें तो इन्दाए वह इंड़ काव् ड़ नपर पहला है उनुक का एपर ज़ाला फोकस है बट हम देख रहे हैं कि इसे बहुत सारे इंडिपेंडेंट गेम आरे हैं एपल आध प्लीक एले कोम बाल में लॉक्त फोकस है व्यूत्विल पहलं गठाफोर हैं विडरी अरे दिश्ट का शकल रहा हैं विडरी फियू अ huge audience that has suddenly you know built or grown in the last three years जितने भी influences and micro-influencers उन्होंने जो भी game stream करने start के उसके साथ you know a wave came in and game streaming platforms वेसे grow होने लगे और India-based भी ऐसे कई platforms आये उसके बाद which are which are slightly different models but game streaming या फिर you know video streaming becomes like that primary tool of engagement अभी recently आपने देखा होगा लोको आपने देखा होगा रूटर जो you know homegrown brands है तो game streaming again is one of the powerful powerful trends that is you know happening in India right now number eight is cross-platform gaming बले थोड़ा सा छोटा सा सेक्टर है ये developers का ये companies का जो cross-platform gaming कर रहे है जो cross-platform games बनान की कोशिश कर रहे है जहां पर people can play games on different platforms and synced together तो आप PC बे खेल रहे हो console में भी खेल रहे हो या फिर mobile में भी खेल रहे हो आपका you know status आपका जितना भी progress है वो एक साथ होगा and then you can also play with different people on different platforms in just one game तो वो you know वो अभी slowly grow रहा है लेकिन that some trend that we are seeing in India right now and probably आगे जाके एक must होने वाला है जो mid-level के या बड़े level की games आएंगे वो cross-platform होना could be a must in in coming future जो 9th है वो internal है games के अंदर वाली strategy है जो monetization strategy है इंडिया में जो premium games है या paid games है वो नहीं चलते ज्यादा it's not that की लोग you know spend नहीं कर सकते it's not that but people have not you know advanced to a level in terms of gaming industry consumption of games at this moment जहां पे वो पैसे spend करे but you know to counter that a lot of game developers a lot of bigger gaming companies are experimenting with a lot of in-app purchases in-game monetization या फिर live events के साथ बहुत ज्यादा experiment कर रहे हैं to you know to make money within the games using all these virtual elements तो वो एक trend काफी ज्यादा चल रहा है और मुझे असा लगता है कि premium category के जो games है जितने भी आरा इंडिया में उसमें ये चीज होनी उतनी ही ज्यादा जरूरी है because that's how you'll make money from these games last but not least is gamification but in the non-gaming sectors हम जब इंडर्डोग में काम कर रहे हैं we also did a lot of gamification work for non-gaming companies किसी के लिए training simulator बनाया है किसी के लिए driving simulator बनाया है किसी के लिए just you know to understand the aspects of the company इसा कोई simulator बनाया है gamification works you know a lot more in the education sector in the fitness sector in the health sector और ये चीजे हम देखते जा रहे है अभी फिलाल एक point में मैंने जो बोला था कि B2B side में you know AR VR काफी चल रहा है similarly gamification B2B में बहुत ज्यादा चल रहा है with these non-gaming companies who want to convert their basic processes into a lot more fun and engaging processes so you know gaming companies ऐसे कही जादा है जो you know non-gaming companies के ले काम कर रहे है in terms of modifying all these processes gamifying it making it more fun so that's about it these are 10 trends that I feel are you know doing amazing in India right now in today's world which is 2023 it's definitely not going to be relevant in 2024 वहाँ पे हम अगले you know कुछ और trends लेखेंगे जब हम वहाँ पाँचेंगे but आज फिला ये चीजे चल रहे हैं देह में and then you as a game developer you know need to need to you know utilize these things and see how you can fit into you know couple of these and make money from it that's about it मेरा आम है वाइभव अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं कर रहे हो तो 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 रहन जाए इंस्टाग्राम पर फॉलो किजिए इस चैनल पर पेली बार आयोगो तो प्लीज सब्सक्राइब किजिए मैं आपको मिलूँगा अगले वीडियो में जहां पर और इंफॉमेटिव चीजे आपको बताऊंगा रिलेटिट तो गेम्स गेमिंग इंडस्ट्री और गेम डेवलोपेंट मिलता हूँ आपको अगले वीडियो में तब तक के लिए गुर्पाए मेरी जान सब आसमा से है इत जान इसे तारों में दी है मेरी जान